दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे कैप्सूल के बारे में जानेंगे जिसका इस्तेमाल डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए और अपने नर्वस सिस्टम के लिए एनर्जी लेवल को बूस्ट करने के लिए बहुत ज़्यादा किया जाता है। ये एक आयुर्वेदिक कैप्सूल है, तो इसके बारे में आपको जानना ज़रूरी है, क्योंकि आयुर्वेदिक होने की वजह से बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि जो भी चाहे उसको इस्तेमाल कर ले, जो भी चाहे जितना चाहे उसको इस्तेमाल कर ले, कोई उसको नुकसान नहीं होगा। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कोई भी दवा है, अगर मेडिसिन है तो वो दवा है, उसको बिल्कुल सही डोज में, सही ड्यूरेशन में, जितनी ज़रूरत हो उतना ही लेना है, उससे ज़्यादा नहीं लेना है। तो हम बात करेंगे paurush jiwan capsule के सही डोज के बारे में, इसके सही इस्तेमाल के बारे में और इसके कब इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं इसके बारे में। तो अंत तक इस वीडियो में ज़रूर बने रहना ताकि आपको सही जानकारी हो। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि इसका इंग्रेडिएंट क्या है, यानी कौन कौन सी इसमें दवाएं डाली गई हैं। तो उसमें बहुत सारी दवाएं हैं जिसको मैं, जिसे आप टर्मिनालिया, टर्मिनालिया अर्जुना है, अर्जुन की छाल, एक्लिप्टा अल्बा है, इसी तरीके से पाइपर लॉन्गम है, जिंजिबिर ऑफिसिनालिस है, शिलाजीत है, प्लम्बेगो जिलानिकम है। बहुत सारी इसमें दवाएं हैं जो अगर मैं उसको आपको बताऊंगा तो काफ़ी लंबा हो जाएगा ये वीडियो। तो इसमें आप समझ लीजिए कि सारी की सारी आयुर्वेदिक मेडिसिन जो आमतौर से डाइजेस्ट, हमारे डाइजेशन के लिए, हमारे पेट के लिए अच्छी होती हैं, उसको स, और इसी के साथ साथ जो हम हमको बॉडी को एनर्जी देती हैं, जो प्रोटीन के एब्जॉर्प्शन में मदद करती हैं, ऐसी सारी दवाएं इसमें डाली गई हैं। तो इसके अगर हम एक्शन के बारे में बात करें कि इसका काम क्या है हमारी बॉडी के अंदर, तो उसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट इसका काम है वो ये है कि हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को ये इम्प्रूव करता है, यानी कि जो हमारा डाइजेशन है, पाचन क्रिया या हाजमा है, उसको ये सही करता है, उसको ये बढ़ाता है। इसी तरीके से अगर हम दूसरा जो इसका काम बताएं तो वो ये है कि इन्हांसेस द एनर्जी लेवल, यानी हमारे एनर्जी को, बॉडी के अंदर जो एनर्जी होती है सही, जब आपका डाइजेशन, डाइजेशन सही होगा, डाइजेस्टिव सिस्टम आपका सही होगा, तो आपकी एनर्जी ऑटोमेटिक बढ़ेगी, क्योंकि जो आप खाना खाएंगे, जो आप फूड लेंगे, वो सही से एब्जॉर्ब होगा, सही से डाइजेस्ट होगा, आपके बदन को लगेगा, तो ऑटोमेटिक आपके अंदर एनर्जी आएगी, ताकत आएगी। इसी तरीके से अगर हम बात करें कि इसका जो तीसरा मेन काम है वो ये है कि ये जो हमारी प्रोटीन है, यानी जो हमारी डाइट में प्रोटीन है जो हमारी बॉडी बनाने में मदद करती है, उसकी एब्जॉर्प्शन में मदद करता है, यानी कि वो हम खाते हैं तो खाने के बाद कोई ना कोई चीज़ होती है जो उसको एब्जॉर्ब कराती है। तो इस कैप्सूल के थ्रू अगर हम ये लेते हैं तो हमारे अंदर प्रोटीन का एब्जॉर्प्शन बढ़ जाता है। इसी तरीके से एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आजकल हो रही है लोगों को, मेंटल सेटिस्फेक्शन किसी को नहीं है, सब लोग डिप्रेशन के शिकार हो रहे हैं, सब लोग टेंशन में रहते हैं। तो एक तरीके से हमारे दिमाग को सुकून देने के लिए, दिमाग को सही करने के लिए भी इसका इस्तेमाल होता है। तो ये चार चीज़ें मेन है। नंबर एक, डाइजेस्टिव सिस्टम को सही करता है, इसी तरीके से एनर्जी लेवल को बूस्ट करता है, प्रोटीन के एब्जॉर्प्शन को मदद करता है और हमारा जो मेंटल दिमागी जो संतुलन है उसको सही करता है। तो ये चार इसके मेन काम हैं। उसके बाद अगर हम इसके सही डोज के बारे में बात करें तो आमतौर से अगर आप नॉर्मल ले रहे हैं तो एक कैप्सूल लिया जा सकता है, लेकिन ज़रूरत पड़ने पे किसी को ज़्यादा प्रॉब्लम है तो दो कैप्सूल भी लिया जा सकता है, कोई बात नहीं है। लेकिन किसी भी दवा को लेने से पहले अपने करीबी डॉक्टर से आप मिल लें, क्योंकि आपकी कंडीशन जब आपको डॉक्टर देखेगा तभी समझ में आएगी कि आपको कितना चाहिए, कितनी ज़रूरत है। तो सबसे पहले अपने डॉक्टर से मिल लें, उससे बताएं, उसके बाद ही किसी भी दवा का सेवन आप करें, वरना आ, सही अगर आप इस्तेमाल नहीं करेंगे तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही आप दवा इस्तेमाल करें। Thanks, thanks watching this video.